नमस्कार दोस्तों स्वागत आप सभीका आपके अपने यूटूब चैनल एक्जाम स्टूडियो पे दोस्तों आज इस वीडियो के अंदर हम लेकर आई हैं मुगल काल से जो भी क्यूशन एक्जाम से पूछे जाते हैं तदा अभी तक जो पूछे गए हैं वो सभी क्यूशन हम इस वीडियो के अंदर कवर करेंगे दोस्तो हमारा दावा है अगर एक्जाम में मुगल काल से कोई भी क्यूशन पूछा जाता है तो आपका गलत नहीं होगा सर्त यह हैं वीडियो के साथ सुरू से लेकर अंतितक बने रहे हम इस वीडियो के अंदर बाबर, हुमायू, अकबर और अंगजेव सभी के क्यूशन इस वीडियो में कवर करेंगे तो चलें दोस्तों शुरू करते हैं पहला क्यूशन है बारत का परथम मुगल बादशा कोन था तो इसकी जो सई आंसर आपका वह है सी बाबर बाबर इसका सही जवाब है अगला क्यूशन है पानी पत की पहले लड़ाई किस वर्ष लड़ी गई थी? तो पानी पत की पहले लड़ाई किस वर्ष लड़ी गई थी? तो इसका जो सही जवाब है आपका वो है 1526 इस्वी के अंदर लड़ी गई थी किस किस के मद्दे लड़ी गी थी बाबर तथा इब्राहिम लोदी के दोनों के मद्दे यह लड़ाई लड़ी गी थी अगला क्यूशन है बाबर ने तुझुक एबावरी नामक अपने संस्मरन किस बासा में लिखे थे बहुत अच्छा क्यूशन है बार-बार पूचा जाता है एग्जांस में तो इसका जो सही आंसर है वो है तुर्की के अंदर अगला क्यूशन है दिल्ली में मुगल सामराज्य की निव निम लिकित में से किस लड़ाई के परिणाम सुरूप पड़ी थी बहुत अच्छा क्यूशन है तीन से चार बार अभी तेक एग्जांस में पूचा भी जा चुका है तो इसका जो सही आंसर है वो है पानी पत की पहली लड़ाई की बाद मुगल सामराज्य की निव दिल्ली के अंदर पड़ी थी ठीक है तो यह यूद किस किस के मद्धी हुआ था भी आपको बता देते हैं बाबर तथा इब्राहिम के मद्धी यह यूद हुआ था 1526 के अंदर इसके बाद इनकी निव दिल्ली के अंदर पड़ी मुगल सामराज्य की अगला क्यूशन है भारत में सबसे पहले तोप खाने का प्रियोग किस ने किया था तो आपका इसका जो सही जवाब है वो है D बाबर ने अगला क्यूशन है खानवा के यूद में बाबर द्वारा प्राजित किया जाने वाला राजपूत राजा था तो इसका जो आपका सही जवाब है वो है A राना सांगा इसका सही जवाब है खानवा के युद में बाबर द्वारा प्राजित किया जाना वाला राजपुत राजा था राना सांगा और किस वर्ष हुआ था ये 1527 के अंदर हुआ था खानवा का युद और 1527 के अंदर कौन सा हुआ था पानिपत का और 1527 के अंदर कौन सा हुआ खानवा का तो आप याद रखना राना सांगा तथा बाबर के मद्दे 1527 का युद्ध हुआ था इसी युद्ध के अंदर बाबर ने जिहाद का नारा दिया था ये क्यूशन भी पूछा जा सकता है ठीक है अगला क्यूशन है बाबर की मर्त्यू कहां हुई थी तो इसका जो आपका सही जवाब है वो है आगरा के अंदर पहले आराम बाग में इसे दफनाय गया था उसके बाद इसकी चैनित इस्थल काबूल में दफनाय गया था बाद में अगला कुछन है दिल्ली में पुराना किला का निर्मान किस सासक के सासनकाल में हुआ था आपको यहाँ पर बताना है किस सासक के सासनकाल के अंदर हुआ था दिल्ली के पुराना किले का निर्मान तो आपका यहाँ पर इसका जो सही जवाब है वो है C हुमाईयू के सासनकाल के दोरा अगला क्यूसन है पुराना किला किस ने बनवाया तो पुराना किला किस ने बनवाया था सिरसा सूरी ने ये इसका सही जवाब है अगला क्यूसन है 1540 इस्वी में किस यूद के पश्षात हुमायू को हिंदुस्तान से बाहर कर दिया गया था बहुत अच्छा क्यूसन है बार-बार एकजाम से पूछा जाता है तो इसका जो सही जवाब है वो है कन्नोज कन्नोज इसका सही जवाब है कब लड़ा गया था ये पंदरा सो चालिस इस्वी में कनोज का यूद लड़ा गया था किस किस के मद्दे सेरखा और हुमायू के मद्दे ये यूद लड़ा गया था अगला क्यूशन है दिल्ली में हुमायू का मकबरा किसे किसने बनवाय था दिल्ली में हुमायू का मकबरा किसने बनवाय था तो इ दिल्ली में किस ने बनाया था हाजी बेगम ने यहां से एक क्यूशन ऐसे भी पूछा जाता है कि किस युद के दोरान हुमायों को भार छोड़ कर भागना पड़ा तो क्या जवाब होगा आपका कन्योज अगला क्यूशन है मेधावी राजस्वे अधिकारी टोडरमल ने किस के अधीन सेवा की थी यानि कि पहले पूछ रहा है कि पहले किसके अधीन सेवा की थी तो इसका जो सही जवाब है आपका वो है सेरसा सेरसा यहां पर आपका सही जवाब है पहले अकबर के अधीन सेवा करते थे यहां पर ओप्शन में गलत टाइप हो गया है तो यहां पर अक्बर आएगा D में, ठीक है, बेदावी, राजश्व, अधिकारी, टोडल नमर में किसके अधीन सेवा की थी, तो यहां पर आएगा अक्बर, अक्बर के अधीन सेवा की थी, ठीक है, तो यह option यहां पर, अक्बर आप यहां पर कर लेना, अगला क्यूशन है, काला नौर में अगला क्यूशन है, बहुत अच्छा क्यूशन है, तो कहां किया था, फतेपुर सीकरी के अंदर, अगला क्यूशन है, निमल लिखीत में से, किसने अक्बर की जीवन कथा लिखी थी, तो इसका जो आपका सही जवाब है, वो है A, अवुल फजल, यह कौन थे, अक्बर के नो रतनों में से एक रतन थे, अगला क्यूशन है, दीन ए इलाई, बनाने का मूल उद्दस से क्या था, तो इसका जो मू बनता है, तता एक क्यूशन और बनता है, दीन ए इलाई किसने शुरू की, तो किसने कि शुरू की थी, अक्बर ने, यह भी क्यूशन यहाँ पर पूछा जाता है, तता एक क्यूशन और पूछा जाता है, इसके पहले अनुनाई कौन थे, तो इसके पहले अनुयाई कौन थ अकबर के जो ये पहले अनुनाई कौन थे इसके अकबर अगला कुशन है आईने अकबरी पुस्तक का लेखक कौन है तो आईने अकबरी पुस्तक के लेखक जो आपके हैं वो हैं अवुल फजल अगला कुशन है अकबर नामा किसने लिखा था तो अकबर नामा किसने लिखा थ बहुती अच्छा क्यूशन है बार-बार एक्जाम से पोछा जाता है तो इसका जो सही जवाब है वो है सी अकबर और राणा परताप सिंग के मद्दे हल्दी घाटी की लड़ाई लेडी गई थी कौन सी इस्वी में अगर पूछ भी लिया जाए एक्जाम में तो पंद्रा सो चिंतर इस्वी के अंदर ये इसका सही जवाब है अगला क्यूसन है मुगल परशासन व्योस्ता में मनसबदारी प्रनाली को किसने प्रारम किया था तो इसका जो सही जवाब है वो है अकबर ने फतेपूर सीकरी का निर्मान किसने करवाया था तो इसका जो सही जवाब है अकबर ने फतेपूर सीकरी का निर्मान करवाया था और पूछ लिया जाई फतेपूर सीकरी कहां परिस्तित है तो कहां परिस्तित है आगरा इसका सही जवाब है ठीक है अगला क्यूसन है निम्र लिखित में से कौन सा एक फतेपूर सीकरी के अंदर इस्तित नहीं है तो आपको चारों में से बताना है कि कौन सा फतेपूर सीकरी के अंदर इस्तित नहीं है तो इसका जो सही जवाब है वो है आपका C, सोरी, इसका जो सही जवाब है आपका वो है बी मोती मस्जिद पंच महल सलीम सिस्ती का मकबरा और मेरियम पेलेश ये तीनों चीजे फतेपूर सीकरी के अंदर इस्तित हैं लेकिन मोती मस्जिद जो है ये फतेपूर सीकरी के अंदर इस्तित नहीं है ये काँ पर इस्तित है दिल्ली तता आगरा के किले के अंदर अबना दार्मिक विचार्वीमर्स कहां करता था तो कहां पर करता था इसका सयांसर। इबादत खाना के अंदर अगला कुश्यन है परियाग नगर को अलाबाद अलाग का नगर नाम किस ने दिया था तो इसका जो सही जवाव है वो है आपका अकबर अगला क्युशन है अकबर के आरंबिक दिनों में उसका सन्मक्षक कौन था तो आप सभी को पता है बेरम खान अगला क्युशन है अकबर का अभीरक्षक कौन था तो ये भी बेरम खानी थे अगला क्यूशन है निमिल लिकित में से किस सासक ने जजिया कर समाप्त कर दिया था तो आप सभी को इसका आंसर पता होगा तो इसका सही जवाब है अकबर अगला क्यूशन है अकबर का परसीद राजस्व मंत्री कौन था तो इसका जो सही जवाब है वो है D अगला कुशन है अकबर के दर्बार में सबसे परसीद संगीतकार तानसेन का मोल नाम क्या था तो इसका जो आपका सही जवाब है वो है रामतनु पांडे अगला कुशन है निमिल लिकित में से कौन दीन ए इलाई का सदसे बना कौन दीन ए इलाई का सदस्य बना तो कौन बना था राजा बीरबल ठीक है आपको वहाँ पर बताया था दीन ए इलाई कब सुरू की गी थी कब सुरू की गी थी और किसने सुरू की थी तता पहला अनुनाई कौन था राजा बीरबल अगला क्यूसन है निमल लिकित में से कौन सा वेकती निरक्षक था ठीक है, तो इसका जो सही जवाबाब का वो है अकबर निरक्षक थे, यानि के ये पड़े लिखे नहीं थे अगला क्यूसन है निमल लिकित में से किस मुगल समराथ को हिंदी गीतों की रचना का स्रेप्राप्त है तो इसका जो सही जवाब आपका वो है B, अकबर अगला क्यूसन है जब इस इंडिया कंपनी का गठन हुआ था उस समय भारत का मुगल बादशा कोन था? काफी बार एक्जाम्स में पूछा गया है क्यूसन तो उस समय मुगल बादशा कोन था? अकबर ही थे अगला क्यूसन है नेमिल लेकित में से कोन सा अकबर दुवारा अपनाए गया? सुधार उपाई नई है कोन सा सुधार उपाई नई है नई है वो आपको यहाँ पर बताना है तो इसका जो सही जवाब है वो है इक्ता पर्नाली इक्ता पर्नाली की शुरुवात किस ने की थी? इल्तू तमिस ने इल्तू तमिस इसका सही जवाब आएगा बाकी दाग, मनसबदारी पर्नाली, जबती पर्नाली ये सभी किस ने शुरू की थी? अकबर ने अगला क्यूशन है किसके सासनकाल में तुलसी दास ने राम चरित्र मानस लिखी तो इसका सही जवाब आपका अकबर तुलसी दास ने राम चरित्र मानस किसके सासनकाल में लिखी अकबर के तो आप सभी इन क्यूशन को अच्छे से पढ़ लेना हम आपको description के अंदर PDF इसकी दे रखी है आप वहाँ से PDF फी डाउनलोड कर सकते हो ताकि आप दुबारा से कभी PDF खोल के सभी questions का जल्दी से आप revision कर सकते हैं क्योंकि हमने आपको answer इस वीडियो के अंदर बता दिये हैं और आपको सिर्फ PDF खोल के अपना revision करना है अगला क्यूसन है जांगीर का अर्थ क्या होता है तो जांगीर का अर्थ क्या होता है विस्वेव विजेता अगला क्यूसन है निमिली कित में से किन मुगल समराटों ने स्वेम अपनी आत्मकता लिखी थी तो इसका जो सही जवाब है वो है बाबर और जहांगीर ने स्वैम अपनी आत्मकता लिखी थी बाबर ने बाबर नामा लिखी थी तथा जहांगीर ने क्या लिखा था तुजुक ए जहांगीर नामक अपनी पुस्तक आत्मकता लिखी थी अगला कुशन है चित्रकारी किसके सासन के दोरान अपने उस्तमिस्तर पर पहुंची तो इसका जो सही जवाब है वो है जहांगीर दोस्तो बार बार गुमा फिरा कर यहीं कुशन पूछे जाते हैं तो आप अच्छे से पढ़िए एक दो बार रिवीजन करिए आपका एक भी कुशन यहाँ पर गलत नहीं होगा अगला कुशन है इंगलेंड के ततकालिन राजा जेमस पर्थम दोरा जहांगीर के साई दरबार में राजपूत के रूप में निमी लिखित में से किसको बेजा था यहाँ पर राजदूत है ठीक है तो इसका जो सही जवाब है आपका वो है ए जोन होकिन्स को बेजा गया अगला कुशन है किस मुगल बादस्या ने तंबाखो के परियोग पर तंबाखो का परियोग निशेद किया तो इसका जो सही जवाब है वो है जहांगीर ने अगला कुशन है किस मुगल बादस्या ने राजदानी आगरा से दिल्ली इस्थाननत्रित की थी तो हमने पूछा था 70 परतिसत बच्चों ने इसका अंसर गलत बताया था तो इसका जो सही जवाब आपका वो है सहाजा ने अपनी मुगल बादस्या ने सहाजा ने अपनी राजदानी आगरा से दिल्ली स्थानंत्रित की थी अगला क्यूशन है विश्वय परसित तक्त ए ताउस निम ने आम के अंदर अगला क्यूशन है मोती मस्जिद निमन में से किस नगर में इस्तित है तो हम यहाँ पर मोती मस्जिद के बारे में चर्चा करते हैं तो इसका जो सही जवाब आपका वो है आगरा आगरा के अंदर मोती मस्जिद इस्तित है इसका निर्मान किस ने कराया थ तो प्रिख्या में दो कुछन यहां पर बनते हैं अगना की मोती मस्जिद का निर्मान किसने करवाया साजा ने तता दिल्ली के जो किले में इस्तित है लाल किले में इस्तित है मोती मस्जिद उसका निर्मान किसने करवाया था ओरंग जेब तो मोती मस्जिद दिल्ली के लाल किले में इस्तित है तता आगरा के किले में विश्ती था ठीक है अगला क्यूशन है निमिल लिकित में से किस मुगल सासक ने संगीत और नर्ते पर परतिबंद लगाया तो इसका जो सही जवाब है वो है ओरंग जेब ने औरंग जेब के बाद उसका कौन सा बेटा भादूर सा के नाम से भारत का समराट बना ठीक है तो इसका जो सही जवाब है आपका वो है बी महुम्मद मुअज्यम इसका सही जवाब है अगला क्यूशन है निमिल लिकित में से औरंग जेब का उत्रा धिकारी कौन था तो इसका जो सही जवाब का वो है डी मुअज्यम अगला क्यूशन है मुगल सासको की दरबारी भासा कौन सी थी बहुत अच्छा क्यूशन है दो तिस दो से तीन बार पूछा भी गया है तो इसका जो सही जवाब है वो है फार्सी बार्त में बीवी का मकबरा कहां पर इस्तित है तो इसका जो सही जवाब है वो है महारास्टर के औरंगाबाद के अंदर बीवी का मकबरा इस्तित है तता इसका निर्मान किस ने करवाय था औरंग जेब ने तो दोस्तों यहाँ पर मुगल काल से जो भी अभी तक के क्यूशन पूछे गए हैं और आगे पूछे जाएंगे वो सभी हमने यहाँ पर कम्पलीट करा दिये गए हैं पचास क्यूशन हमने यहाँ पर बोल के करवाई हैं तता इसके साथ भी हमने जानकारी दिये हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करिए अगर आप पहली बार चैनल पर आए हैं तो अपने दोस्तों से शेर भी करना नहीं भूलें तो मिलते हैं दोस्तों नई वीडियो के साथ धन्यवाद